बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मेरे देखने वालों का वेलकम है आपके अपने channel Saima Nasir hacks and vlog channel पर। पापों के पैकेट या रस्क के पैकेट जो चाहे कहें, ये छोटी सी चीज़ हमारे घर के बहुत सारे कामों को समेट के रख देगी। वो बहुत ही ऑर्गेनाइज़ करके हम इन चीज़ों को इस छोटे से पैकेट में रख सकते हैं, कपड़े रखने हों या और कोई चीज़। और ये हम सब करेंगे कैसे, आपके लिए ये बहुत ही शॉकिंग वीडियो होने वाली है कि आपने इससे पहले कभी भी ऐसी कोई वीडियो नहीं देखी होगी। उम्मीद है मुझे, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या अब तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। वीडियो पर जुड़े रहिएगा, बिल्कुल फ्री है आपके लिए वीडियो। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहली ट्रिक में मैंने ये लिया है रस्क का खाली पैकेट, और इसके पैकेट के अंदर जो ये ट्रे होती हैं ये बड़ी काम की होती हैं। तो ये ट्रे मैं किस लिए यूज़ कर रही हूँ कि हमारे घर में जो ये सब्जियाँ होती हैं इनके लिए हम अलग से बर्तन लेते हैं या प्लेटों में रखते हैं जो बहुत स्पेस लेती है। तो आप ये देखिए, मैंने इतने सारे टमाटर इसके अंदर शिफ्ट कर दिए हैं और इनको मैं बहुत से आसानी से फ्रिज के अंदर भी रख सकती हूँ या फिर आप इसको काउंटर पे भी रख सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी सी ट्रे हमारी बन जाएगी। इस तरह हम कम जगह में अच्छे से इसको ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। आप इस तरह भी रख सकते हैं और अगर चाहें तो इसका जो कवर होता है इसके अंदर इसको रख के और इसको पैक करके भी रख सकते हैं ताकि नमी भी कमी से इसके अंदर जाए और ये लॉन्ग टाइम तक सेफ़ रह सके। तो इस तरह आप भी फ्रिज में भी रख सकते हैं इसको। बिल्कुल इसी तरह जब अक्सर हमारी थोड़ी-थोड़ी सब्जियां बच रही होती हैं तो हम इनको इस तरह के किसी कंटेनर में यानी डब्बों में रखते हैं। तो इसको भी आप इस ट्रे में रखिए। देखने में छोटी सी ट्रे है और देखिए कितनी सारी सब्जियां हमारी इसके अंदर एडजस्ट हो जाएंगी और बआसानी हम इसके अंदर सारी सब्जियों को रख देंगे। ये सब्जियां ऐसी होती हैं कि कभी-कभार बच जाएं तो लॉन्ग टाइम तक अब इन्हें, इन्हें रखना चाहते हैं और कभी-कभार पकाना भी हो तो इसको ज़रूर इस कवर के अंदर कीजिए ताकि ये काफ़ी दिन तक सेफ़ रह सकती हैं। और इस ट्रे को इसी तरह से आप रख कर रखेंगे तो आप इसको हफ्तों संभाल सकते हैं और इसके अंदर नमी भी नहीं जाती है और ये कवर बहुत अच्छी तरह इसको सेव करता है क्योंकि इसमें फॉइल पेपर होता है। तो अब मैं आपको फ्रिज में भी रख के दिखा रही हूँ कि देखिए कितनी कम स्पेस में हमने इतने सारे टमाटर और ये सब्जियाँ रख दी और बआसानी आप इसको निकाल भी सकते हैं। चाहें तो कवर के बगैर भी देखिए मैं ट्रे रख के आपको दिखा रही हूँ, आप इस तरह भी इसको रख सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी तरह से स्पेस बन जाती है। थी ना ये ट्रिक मज़े की। अब आते हैं मेन ट्रिक की तरफ। ये जो पैकेट है इसी के मैं कॉर्नर्स को कट मार रही हूँ। इसका कट मारने के बाद मैं आगे क्या करने वाली हूँ, एक अमेजिंग सा organizer बनाएंगे जो हमारे आपकी बिलीफ से बहुत बाहर होगा क्योंकि लोग सोच भी नहीं सकते ये इतना अमेजिंग organizer बनने वाला है। तो ये कट करने के बाद मैंने इसको सीधा कर लिया और इसकी सारी साइडें मैं काट दूँगी। चारों के चारों साइडें हम इसी तरह से इसकी कट कर देंगे। चारों साइडें काट देने के बाद इसके जो सेंटर का पीस है उसके ऊपर हमें क्या करना है कि हम ये सारे जो इसकी साइडें थी इसको फेंक दिया हमने। अब ये सेंटर का पीस है, इसके ऊपर मैंने एक बॉटल का कैप लिया है और इससे मैं इसका निशान बना रही हूँ। जितना सर्किल इस कवर का है कैप का, उतने ही सर्किल लगा रही हूँ मैं। इस तरह से इसमें तीन निकलेंगे, हमें सर्किल मिलेंगे, तो तीन सर्किल मैं इसमें से निशान लगा के निकाल लूँगी। मेरे पास मार्कर लाइट कलर का था, आप किसी डार्क निशान से करेंगे तो ज़्यादा इजी होगा। अब ये पेपर कटर जो हमारे पास होता है, इससे मैं इसको काटूंगी और काटने के बाद इसी निशान के ऊपर से मैं सर्किल निकालूंगी और इस तरह से मेरे पास तीन सर्किल आराम से निकल आएंगे। तो मैं आपको एक निकाल के दिखाऊंगी पहले कि मुझे किस तरह से इसको निकालना है और मैं इसको क्या करने वाली हूँ, वो तो आगे वीडियो में बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो अब ये देखिए मैंने इसको काट लिया है और काट कर मैंने ये सर्किल निकाल लिया है। अब इस सर्किल के अंदर से भी हमें एक और सर्किल निकालना है। उसके लिए मैंने बॉटल का कैप लिया है और उससे छोटा सा एक सर्किल बना रही हूँ मैं, बल्कि साथ ही कटिंग करके दिखाऊंगी आपको क्योंकि आपका टाइम ज़ाया ना हो। तो इस तरह से मैं इसका कटिंग करके सर्किल निकाल रही हूँ और आप देखिए इस तरह से ये हमारा सर्किल तैयार हुआ है। इस तरह के मैंने बहुत सारे बना लिए हैं, ये मैं आपको दिखा रही हूँ। अब हमें इनका करना क्या है, तो अब इसके लिए मैं ले रही हूँ डबल टेप। डबल टेप मैंने लिया है, इसकी कटिंग करूँगी मैं तकरीबन दो उंगल के करीब या दो इंच के करीब का एक पीस, लेकिन हमें इस तरह के बहुत सारे पीसेस निकालने हैं तो वो मैं पहले से निकाल लूँगी। टेप मैंने निकाल लिया है। अब टेप का जो है एक साइड मैं चिपकाऊँगी इस सर्किल के पीछे, जो हमने अभी कटिंग किया था सर्किल, इसके बैक साइड पे लगाऊंगी और अच्छी तरह से इसको टाइटली चिपका दूंगी। और फिर इसके बाद हम जो टेप का दूसरा साइड है उसको निकालेंगे और उसको निकालने के बाद इसको हमें क्या करना है वो भी बहुत अमेजिंग है। तो बस ये टेप निकालने के बाद अब मैं इसको लगा रही हूँ कहाँ पर, वो ज़रूर देखिए और देखिए क्या मैंने क्या बनाया है। आप देखकर हैरान हो जाएंगे कि ये मैंने वॉल पे एक पहले से लगाया हुआ था और एक और मैं लगा रही हूँ इसकी वॉल पर। और इस तरह के मैं बहुत सारे एक साथ लगा दूँगी ताकि हम सारे एक साथ लगा दें और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो इस तरह के मैंने कई सारे कटिंग करके और सारे लगाना शुरू कर दिए हैं। जहन में सवाल तो ज़रूर आ रहा होगा कि ये मैं क्या कर रही हूँ और मैं क्यों वॉल को इस तरह से वॉल के ऊपर इसको लगा रही हूँ, तो मैं क्यों लगा रही हूँ, उस सवाल का जवाब तो आपको बहुत जल्द मिलने वाला है और ये बनने वाला क्या है वो भी आपको पता चलने वाला है। तो हम इस बेकार सी चीज़ से इतना ऑर्गेनाइज़ करके एक चीज़ को हम बना रहे हैं तो वो अमेजिंग तो होना ही है। तो ये देखिए ये सारे लग चुके हैं और बहुत टाइटली मैंने लगाए हैं। अब इसके अंदर मैं क्या लगा रही हूँ ये देखिएगा आप, हमारे पास स्पैचुला होते हैं, ये लगा सकते हैं आप इसके अंदर। और इसी तरह के बहुत सारे हमारे पास स्पून्स होते हैं, वो लगाएं।
किसी किस्म के भी छोटे बड़े सब आप इसके अंदर लगा सकते हैं और ये इजीली हम हैंग कर सकते हैं। ये नज़र भी नहीं आते क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट होते हैं, इसलिए वॉल पे बिल्कुल महसूस नहीं होते। और ये बहुत बड़ी सी जो चावलों की कवगीर कहलाती है, ये चमचे जो होते हैं जिनसे हम खाना बनाते हैं, राइस वगैरह, ये बहुत हैवी भी होते हैं, बड़े भी। ये देखिए, ये भी वॉल पे चिपक गया बहुत इजीली। और अब मैं इस तरह के बहुत सारे आपको स्पून्स लगा के दिखा रही हूँ। देखिए वॉल कितनी खूबसूरत लग रही है, कोई चीज़ नज़र भी नहीं आ रही कि हमने कुछ चिपकाया हुआ है और हमारे काम भी हो गए पूरे। अब मैं आपको एक छोटे वाले चमचे हटा के इसकी मजबूती दिखाऊंगी कि ये छोटी सी प्लास्टिक जो है कितनी मजबूत है। ये बड़े बड़े जो हमारे चमचे जो हम कैबिनेट में रखते हैं तो बहुत स्पेस भी लेते हैं, उनको निकालना बहुत मुश्किल होता है। इसी तरह ये स्पेस भी ख़राब करते हैं और इनको रखना भी बहुत मुश्किल होता है। तो ये देखिए बड़े बड़े जो हमारे चमचे हैं चावलों के, सालन के, जिनसे हम कुकिंग करते हैं, ये सारे हैवी हैवी चमचे यहाँ आ गए और ये हल्की सी पतली सी प्लास्टिक ने कितना होल्ड किया हुआ है इनको, ये मजबूती से लगे हुए हैं। वॉल भी प्यारी लग रही है और हमारा मसला भी हल हो गया। ज़्यादातर हर किचन में ये बड़े बड़े स्पून्स रखने का मसला होता है, तो ये सॉल्व हुआ। और ये बिल्कुल काउंटर के सामने लगे हुए हैं। कुकिंग करते वक्त जो है इनको फ़ौरन निकालें और इस्तेमाल करें, वॉश करके बाकी लगा दें वापस, सामने ही रहेंगे और वॉल भी खाली नहीं लग रही, खूबसूरत लग रही है। तो थी ना ये शॉकिंग और अमेजिंग ट्रिक। तो उम्मीद है आपको ये ट्रिक बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो एक लाइक और एक subscribe तो बनता है। आइए इसी तरह की और मज़ेदार सी ट्रिक्स आपको आगे मैं दिखाती हूँ। तो चले देखते हैं कि आगे क्या करने वाली हूँ मैं। इस ट्रिक में जो स्नैक्स हमारे घर आते हैं, चिप्स वगैरह आती हैं, आधी खा ली जाती हैं, आधी शॉपर में ऐसी पड़ी रहती हैं, तो उनको अक्सर हम जार के अंदर रख देते हैं। तो जिस जार में भी हम रख रहे हैं इसका ढकना जो है वो बहुत ही लूज़ हो गया है, सही से बंद नहीं हो रहा, तो ये एयर टाइट रहा नहीं। इसको एयर टाइट बनाने के लिए मैं बिल्कुल इसी तरह RUSK के जो एक पैकेट होता है इसका ऊपर का कवर निकाल रही हूँ। ये फट गया था मुझसे, इसकी कटिंग करके मैं दिखा रही हूँ आपको कि इसको काट लें और इसका एक पीस मैं निकाल लूँगी इस तरह से कि बस ये एक पूरा एक कवर को जो है कवर करे। इस तरह से मैं इसको कटिंग कर रही हूँ और कटिंग करने के बाद देखिए कि ये किस तरह से हमारी चीज़ को ज़ाया होने से बचाएगा। छोटी सी चीज़, लेकिन देखिए जार के ऊपर लग कर भी कितना खूबसूरत लग रहा है। फॉइल पेपर है तो इसलिए ये एयर टाइट भी हो गया और ढकना भी टाइट हो गया और चीज़ भी ख़राब नहीं। देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है ये जार और इस तरह से हमारी चीज़ भी महफूज हो गई। तो थी ना ये भी ट्रिक मज़े की। अब आते हैं और ही एक अमेजिंग ट्रिक की तरफ। इसी तरह के सर्किल मैंने लिए हैं और इन सर्किल का अब मैं जो इस्तेमाल कर रही हूँ ये भी आपको हैरान कर देगा, क्योंकि हमारे घरों में अक्सर छोटे बच्चों के कपड़े हों तो उनकी अलमारियाँ नहीं होती, इधर उधर कपड़े पड़े होते हैं और हैंग करने का बहुत प्रॉब्लम होता है। ज़्यादातर छोटे छोटे घरों में अलमारियाँ रखने का मसला होता है, तो हम इसके लिए बड़े बड़े organizer बनाते रहते हैं। तो यही सर्किल मैंने हर हैंगर में लगाया है और मैं आपको इसकी पावर भी दिखाऊंगी कि आप ये देखिए, देखने में पतली सी और बारीक सी प्लास्टिक और कितने सारे हैंगरों को होल्ड करेगी। और एक छोटी सी प्लास्टिक से हमने इतने सारे कपड़े हैंग कर लिए और कहीं भी इसको हैंग कर दीजिए, कबर्ड की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और चीज़ें भी हमारी सही हो जाएंगी। तो मैं ये आपको करके दिखा रही हूँ, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद अपना फ़ीडबैक देना मत भूला करें। आपके कमेंट और फीडबैक से हमें हौसला मिलता है ताकि हम आगे और अच्छे से अच्छा काम कर सकें। तो ये देखिए, मैं सारे हैंगर्स को आपको इसी तरह हैंग करके बता रही हूँ। तो ये प्लास्टिक ऐसा नहीं कि देखने में पतली है तो ये होल्ड नहीं कर सकती। ये बड़े बड़े जो होल्डर बनाते हैं लोग आजकल बोतलों को काट के या जिस तरह भी, उसी तरह का काम कर रहा है, लेकिन देखने में बहुत पतला सा, बहुत मामूली सा है। तो ये देखिए, मैं आपको प्लास्टिक को भी छू के दिखा रही हूँ कि इसके ऊपर कितना होल्ड है, वरना अगर बर्दाश्त नहीं करता तो शायद टूट जाता। ये ट्रिक भी अमेजिंग थी ना। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप प्लीज़, आपसे एक ही गुजारिश है, एक लाइक, प्लीज़ subscribe, प्यारा सा कमेंट, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, इससे मैं आपका thanks कर सकूँ। वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। Thanks for watching. अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।